परिवर्तन संसार का नियम है। जिस तरह से जन्म से पूर्व तय होता है कि मृत्यु किस प्रकार से होगी, जन्म के साथ जीवन किस प्रकार से जाएगा, सब पहले से तय होता है। हमारे सनातन धर्म में, चार वेदों में हमारा विज्ञान बहुत ही आधुनिक था, इसलिए कहा जाता है कि परिवर्तन संसार का नियम है। जीवन में जब तक परिवर्तन नहीं होता है तब तक लाइफ जो है आपकी चेंज नहीं होती है। हर वक्त जीवन में कुछ न कुछ परिवर्तन रहता है। जिस प्रकार से कोई भी चीज़ स्थायी नहीं है, उस प्रकार से हर चीज़ में परिवर्तन देखा जा सकता है। वो फिर रिश्तों में हो या फिर प्यार में हो, या हर जगह कुछ न कुछ परिवर्तन रहता ही है। ये दुनिया जो है ये रिसाइकल है, ये चलता ही रहता है। आइए बात करते हैं यहाँ पे कन्या लग्न जुलाई का महीना किस प्रकार से रहेगा। मैं डॉक्टर हिरेंद्र आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। बात करते हैं कन्या लग्न किस प्रकार से रहेगा। यहाँ पर जो हम राशिफल बताते हैं वो लग्नेश के हिसाब से है। कुंडली में प्रथम भाव में अगर छह नंबर लिखा हुआ है तो आपका कन्या लग्न होता है। कन्या लग्न वालों के लिए चंद्र लग्न के आधारित ये राशिफल है। आपको एक्यूरेट यहाँ पे प्रिडिक्शन मिलेगा। आपकी पर्सनल कुंडली का विश्लेषण अगर करवाना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पे पेड कंसल्टिंग सर्विस ले सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर जो नंबर दिख रहा है उसके अलावा और कोई दूसरा हमारा नंबर नहीं है। कृपया स्कैम होने से बचे। लेते हैं पहले ग्रहों की सिचुएशन किस प्रकार से है जुलाई के महीने में कन्या लग्न वालों के लिए। सेकंड हाउस में यहाँ पे केतु महाराज बैठे हुए हैं। सिक्स्थ हाउस में शनिदेव बैठे हुए हैं। अष्टम भाव में गुरु और राहु का चांडाल योग बना हुआ है। दसम भाव में यहाँ पे सूर्य और बुध बने हुए हैं। एकादश भाव में यहाँ पे शुक्र महाराज बैठे हुए हैं और ट्वेल्थ हाउस में यहाँ पे मंगल बैठे हुए हैं। आइए बात करते हैं किस प्रकार से रहेगा आपका मैरिज लाइफ, लव लाइफ, आपका आपका बिजनेस, जॉब, कैरियर। यहाँ पे पहले बात करते हैं लग्नेश। लग्नेश कन्या लग्न के मालिक यहाँ पे होते हैं बुध और बैठे हुए सूर्य के साथ। स्वास्थ्य की बात करें तो देखा जाता है फर्स्ट हाउस से पहला भाव मालिक बनते हैं बुध, सूर्य के साथ बैठे हुए हैं दशम भाव में। सिचुएशन यहाँ पे अच्छी है। हेल्थ में यहाँ पे कोई भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है। अगर आप कोई लंबे समय से बीमार थे तो यहाँ पे आप ठीक होंगे। यहाँ पे स्वास्थ्य के संबंधित आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है।
बात करते हैं विद्या अभ्यास की। विद्या अभ्यास देखा जाता है पंचम भाव से। पंचम भाव के मालिक यहाँ पे बनते हैं शनि महाराज और बैठे हैं छठे घर में। विद्या अभ्यास में थोड़ा प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं आप, क्योंकि शनि जब छठे घर में बैठते हैं तो छठा घर वैसे शनि महाराज के लिए अच्छा होता है। यहाँ पे शत्रुहंता योग बनाते हैं। आप अपने कोई भी पुराने शत्रु है तो यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम वो आपको नहीं दे सकते। लेकिन शनि की दृष्टि जो है वो यहाँ से अष्टम भाव में पड़ रही है, गुरु और राहु का चांडाल योग बन रहा है। तो हो सकता है कि आपके लाइफ पार्टनर, आपके जो भी जीवन साथी है उसके ऊपर कोई विपदा आ जाए या उनकी हेल्थ खराब हो सकती है। यहाँ पे मैरिज लाइफ की बात करें तो मैरिज लाइफ देखी जाती है सप्तम भाव से, और सप्तम भाव के मालिक बनते हैं देवगुरु बृहस्पति, जो कि बैठे अष्टम भाव में। अष्टम भाव कुंडली में अच्छा नहीं माना जाता, त्रिक भाव कहा जाता है इसे। अष्टम भाव में गुरु और राहु का चांडाल योग हस्बैंड वाइफ में यहाँ पे हेल्थ के इश्यूज आ सकते हैं। राहु की दृष्टि यहाँ पे सेकंड हाउस पे पड़ रही है। सेकंड हाउस में केतु महाराज बैठे हुए हैं। हो सकता है कि पति पत्नी के बीच प्रॉब्लम फैमिली के रिलेटेड हो सकती है, यहाँ पे बात बिगड़ भी सकती है। और वैसे भी शनि वक्री अवस्था में चल रहे हैं तो यकीनन यहाँ पे प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ सकता है। आप सही हो फिर भी आपको कुछ गलतियों का सामना करना पड़ सकता है। आप सही हैं फिर भी आपकी बात समझने को कोई तैयार यहाँ पे नहीं होगा। बात करते हैं जॉब, कैरियर, बिजनेस की। यहाँ पे नवम भाव से देखा जाता है आपका भाग्य। नवम भाव में नवम भाव के मालिक बनते हैं शुक्रदेव, और शुक्रदेव जो है वो अच्छी जगह पे बैठे हुए हैं। शुक्र का गोचर यहाँ पे काफी शुभ है, भाग्य का आपको पूरा साथ मिलेगा। हो सकता है जगह परिवर्तन के भी योग यहाँ पे बन रहे हैं। यहाँ आपको कोई नई जॉब की अपॉर्चुनिटीज भी मिल सकती है, नई जॉब भी कहीं आप लग सकती है आपकी, नई जगह पे जॉब भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे केतु के केतु का जो संबंध है धन भाव में, वो वाणी में आपको कटुता ला देगा। यहाँ पे आपके बोलने के शब्द काफी गंभीर हो सकते हैं। बिजनेस की बात करें तो यहाँ पे शेयर मार्केट में अगर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है तो आपको काफी बहुत फायदा हो सकता है। बिजनेस की बात करें तो आपका अगर बिजनेस कपड़ों का है या किसी ज्वेलरी का बिजनेस है तो यहाँ यकीनन आपको फायदा देखने को मिल सकता है। आपकी पर्सनल कुंडली क्या कहती है, आपकी पर्सनल कुंडली के ऊपर से गोचर के ग्रह जो अभी गुजर रहे हैं उस प्रकार से अगर आपको फायदा नहीं मिल रहा है तो हमारे दिए गए नंबर पे पेड कंसल्टिंग सर्विस ले सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो कन्या लग्न के लिए जुलाई का महीना काफी ठीक रहने वाला है। जुलाई के महीने में वाणी के ऊपर संयम रखिए, पैसों का इन्वेस्टमेंट करते वक्त ध्यान रखिए। जीवन में फ्रॉड बड़ा हो सकता है यहाँ पे, इसीलिए किसी से संबंध देख के बनाइए।
और नई जॉब आपको लग सकती है। ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ।